तो दोस्तों आज मैं आपको सिखाऊंगी कि किस तरह से चाय का मसाला बनाया जाता है, जिसे डालने से आपकी जो चाय है एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल या ढाबा स्टाइल बनेगी। तो चाय भी हम इसी वीडियो में बनाएंगे और कितने क्वांटिटी में ये डाला जाए ये भी बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
नमस्कार, मैं हूं Usha और cook with Usha channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
चाय का मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए 10 ग्राम सौंठ या सूखी अदरक जिसे कहते हैं, और 10 ग्राम ही मैंने ली है मुलट्ठी। मुलट्ठी जो है वो कफ वगैरह के लिए, खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। और 2 हम लेंगे बड़ी इलायची और 10 ग्राम हम लेंगे दालचीनी, साथ में एक लेंगे स्टार फूल। ये देखिए इस तरह का होता है ये। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, लेकिन दोस्तों इसे डालने से चाय में बहुत ही बढ़िया जायका आता है। और ये देखिए ये है जायफल। तो आप देख सकते हो मैंने आधा जायफल लिया है, पूरा जायफल नहीं डालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो मोटे-मोटे मसाले हैं उन्हें हम थोड़ा सा कुंडी डंडे में पीस लेंगे, जिससे क्या होगा ना कि मिक्सी को आराम मिलेगा। ये मैंने सौंठ पीस ली, देखिए बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसनी है, बाकी हम फिर मिक्सी में ही इसे पीसेंगे। और ये मुलट्ठी आप चाहें तो हाथों से इस तरह से देखिए अलग-अलग इसको कर लीजिएगा, और ज़्यादा बड़े टुकड़े हैं तो थोड़ा सा और आप इसको कूट लीजिए। इनको हम निकाल लेंगे और इसके बाद हम पीस लेंगे जायफल और बड़ी इलायची। और दोस्तों अगर आपकी जो दालचीनी है ज़्यादा मोटी है तो इसी तरह से आप दालचीनी को भी कूट लीजिएगा, क्योंकि मैंने जो ली है दालचीनी वो बारीक वाली है तो उसे मैं नहीं कूट रही हूँ। तो चलिए अब हम मसाले गरम करेंगे। तो ये देखिए 20 ग्राम मैंने डाल दी choti ilayachi, 10 ग्राम dalchini, 8 ग्राम हम डालेंगे इसमें laung, 10 ग्राम डालेंगे saunf और 8 ही ग्राम हम डाल रहे हैं काली मिर्च। साथ में डाल देंगे एक स्टार फूल। अगर आपके पास स्टार फूल नहीं है फिर स्किप कर सकते हो। अब क्या करेंगे कि इन्हें हल्का सा हम गर्म करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। रोस्ट नहीं करना है इनको। कहते हैं ना कि इनको रोस्ट करेंगे जब तक ये लाइट गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको सिर्फ गर्म करने हैं मसाले। अगर ज़्यादा भून देंगे तो अभी तो खुशबू अच्छी आएगी, लेकिन बाद में फिर उनका फ्लेवर ख़त्म हो जाएगा। तो आप टच करके देख लीजिए, अगर आपको लग रहा है कि हल्के हल्के आपके मसाले गर्म हो गए हैं, बस इतना ही गर्म कीजिए। और अब इसमें डाल दीजिए जो हमने मसाले कूट कर रखे थे। तो ये देखिए मैंने कूट कर रखे थे मसाले, वो भी डाल दिए। अब इनको भी हम हल्का सा गर्म करेंगे, जिससे कि सारे मसालों का जो मॉइस्चर है ना, नमी जो आती है मसालों के अंदर, वो ख़त्म हो जाए। बस इतना ही गर्म करना है। तो इनको भी आप टच करके देख लीजिए, जब आपको लगे कि सारे मसाले जो हैं वो ये देखिए हल्के हल्के गर्म हो गए हैं, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, हम इनको टच कर सकते हैं। तो अब गैस को कर दीजिए बंद और एक चम्मच इसमें मैं डाल दूंगी तुलसी के पत्तों का मैंने पाउडर बनाकर रखा है। अगर आपके पास तुलसी का पाउडर नहीं है तो आप इसमें क्या पत्ते भी डाल सकते हो, लेकिन पत्ते सूखे हुए होने चाहिए। कई लोग इसमें तुलसी के बीज भी डालते हैं, तो ये भी आप डाल सकते हो। मैं तो क्या करती हूँ कि तुलसी के पत्तों को पहले से ही सर्दियाँ आने से पहले ही स्टोर कर कर रख लेती हूँ। पाउडर बना के आप भी रख सकते हो, क्योंकि सर्दियों में फिर तुलसी के पत्ते आपको नहीं मिलेंगे। तो चलिए अब बातें तो हो गई, अब हम क्या करेंगे कि इन्हें ग्राइंड करेंगे। तो दोस्तों अगर आपके तो मसाले ज़्यादा गर्म आपसे हो गए हैं तो आप हल्का सा ठंडा होने दीजिए, लेकिन मैंने मसाले ज़्यादा गर्म नहीं किए हैं तो मैं इन्हें पीस रही हूँ साथ के साथ। आप देख लीजिए, अगर आपको लगता है ज़्यादा गर्म है तो फिर थोड़ा ठंडा होने दीजिए। और हाँ, अगर आपके मसाले कम है, कम क्वांटिटी में आप बनाना चाहते हैं ना, तो आप देखिए इसमें मिश्री डालकर पीसिएगा, जिससे क्या होगा ना कि कम मसाले पीसने में आपको आराम मिलेगा, क्योंकि थोड़े मसाले तो मिक्सी में पीसे नहीं जाते। तो आप इसमें चीनी या मिश्री डालकर पीस सकते हो, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हमारे जो मसालों की क्वांटिटी है वो इतनी है कि अच्छे से ग्राइंड हो जाएंगे। और कई बार क्या होता है ना, घर में शुगर के पेशेंट होते हैं या कोई आ जाता है, तो इसलिए मैं इसे नहीं पीस रही हूँ। ये टिप आपके लिए है। और ये देखिए हमारा जो मसाला है अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो थोड़ा-थोड़ा करके आप मिक्सी को चलाइएगा, एक साथ मिक्सी नहीं चलानी है, तो नहीं तो क्या होता है ना, मिक्सी के जलने का डर रहता है। अब इसकी जो खुशबू है उसे हम डिब्बे में पहले कर लेंगे बंद। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है दोस्तों, दूर दूर तक इसकी खुशबू फैल रही है। तो इसे पहले आप डिब्बे में बंद कर लीजिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि कितनी क्वांटिटी में हमें और कब मसाला चाय में डालना चाहिए, जिससे कि आपकी चाय एकदम बढ़िया कड़क बने। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक बटन को दबाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो चलिए चाय बनाते हैं। यहाँ आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया। पानी गर्म हो चुका है, इसके अंदर डाल दीजिए चाय पत्ती। मैंने यहाँ डेढ़ चम्मच डाले हैं चाय पत्ती के। ये आपकी चाय पत्ती पे डिपेंड करता है कि कितनी स्ट्रॉन्ग है। जब ये अच्छे से उबल जाए तो आप थोड़ा सा इसमें डाल दीजिए, देखिए एक चौथाई छोटा चम्मच मसाले का। तो दोस्तों अभी हमने थोड़ा ही मसाला डाला है, बाकी का मसाला हम बाद में डालेंगे। तो इसको अच्छे से उबाल लीजिए। जब इसमें उबाल दो तीन आ जाए तब आप इसमें डालिए चीनी। तो मैं यहाँ ब्राउन शुगर यूज़ कर रही हूँ, आप जो भी चीनी यूज़ करते हैं अपने हिसाब से मीठा आप इसमें कम या ज़्यादा डालिएगा। अच्छे से इसको उबाल लीजिए और अब इसमें डाल दिया आधा कप दूध का। मिक्स कर लेंगे इसको और दो तीन उबाल आने देंगे। जब दो तीन उबाल आ जाए उसके बाद आप दोबारा से इसमें डालिए, देखिए जो हमने मसाला बनाया था। तो एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने मसाला इसमें चाय का और डाल लिया। इस स्टेज पर जब हम मसाला डालते हैं ना तो उसकी बात ही अलग है। तो आपको दो बार इसमें मसाला डालना है, इकट्ठे नहीं। अब अगर आप चाहते हैं एकदम ढाबे वाली कड़क चाय तो क्या कीजिए, इसको अच्छे से उबालिए और इसको ये देखिए ऊपर से नीचे इसको फेंटना है अच्छी तरह से। जितना फेंटेंगे उतनी बढ़िया चाय बनेगी। आपने देखा होगा ढाबे वाले भी इसी तरह से फेंटते हैं चाय। तो ये देखिए चाय हमारी एकदम तैयार है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, लेकिन आप इसे ट्राई भी कीजिएगा और लाइक करना ना भूलिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। जल्दी ही मिलूंगी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।